दोस्तों, भारतीय रिजर्व बैंक की तरफ से काफ़ी शानदार भर्ती निकाली गई है असिस्टेंट के पदों पर। इसके लिए आवेदन प्रक्रिया आज से ही स्टार्ट हुई है और इसका अंतिम तिथि 4 अक्टूबर 2023 तक रखी गई। साथ ही साथ यहाँ पर आपकी जो प्रिलिमिनरी टेस्ट जो होगी उसकी भी टेंटेटिव डेट आ चुका है। ये 21 अक्टूबर 2023 में आयोजित होने वाली है और मेंस की जो टेस्ट होगी वो दिसंबर में आपकी आयोजित होगी। तो इससे जुड़ी पूरी जानकारी आप इनके पोर्टल पर आकर पूरी जानकारी समझ सकते हैं, जिसका लिंक हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। इस पोस्ट पर अगर आप अप्लाई करेंगे तो आपकी क्वालिफिकेशन जो होगी कम से कम स्नातक होनी चाहिए 50% अंकों के साथ, तो आप इस पोस्ट पर अप्लाई कर सकते हैं। ये जो बहाली होगी हमने आपको बताया कि असिस्टेंट के पदों पर है आरबीआई में, और जो कुल पद की बात करें तो 450 सीटों पर यह बहाली होने वाली है। आपकी मिनिमम एज इस बहाली में अप्लाई करने के लिए 20 वर्ष होनी चाहिए, अधिकतम 28 वर्ष है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको भर्ती से जुड़ी पूरी डिटेल आपको मिल जाएगी कि किस कैटेगरी के लिए कितने बहाली कंडक्ट कराई गई है, जो आप यहां से आकर देख पाएंगे। एज में जो रिलैक्सेशन मिलेगा उसकी भी जानकारी आपको दे दी गई। तो एक बार नोटिफिकेशन को आप जरूर रीड आउट करेंगे पूरी जानकारी के लिए। अब फॉर्म अप्लाई करने के लिए इनके पोर्टल पर जब आप आएंगे तो एक ऑप्शन मिलेगा click here to new registration का, जिसके सामने आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपके सामने रजिस्ट्रेशन फॉर्म खुलता है जिसमें कुछ बेसिक जानकारी फिल करनी है, जैसे कैंडिडेट का जो भी फर्स्ट नेम होगा यहाँ पर आपको फर्स्ट नेम लिखना है, उसी नाम को कंफर्म करना है। मिडिल है तो मिडिल, अन्यथा इसको ब्लैंक छोड़ेंगे और लास्ट नेम आपको फिल करना है और पूरा नाम आपको नीचे में फुल नेम में शो करेगा, इसको एक बार देख लेंगे। नीचे आना है, आपको एक मोबाइल नंबर प्रोवाइड करनी है और नंबर को दोबारा से कंफर्म करेंगे, अल्टरनेट नंबर है तो डालें अन्यथा छोड़े। ईमेल आईडी डालनी है, ध्यान रखें एट द रेट से पहले जो भी होगा यहाँ तक डालेंगे और at the rate Gmail dot com है तो यहाँ से जी मेल डॉट कॉम चुनेंगे। फिर नीचे कंफर्म ईमेल आईडी में पूरा ईमेल आईडी आपको फिल करनी है, कैप्चा कोड को फिल करना है। एक ऑप्शन सेवन नेक्स्ट का मिलता है जिस पर क्लिक करना है। इस प्रकार आपका रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया कंप्लीट होता है। रजिस्ट्रेशन नंबर पासवर्ड मिलता है, इसे आप नोट कर कर रख सकते हैं। अब यहाँ पर आपको फोटो अपलोड करना है, जिसके लिए आपको गाइडलाइन मिलता है। इस वाले गाइडलाइन वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे, एक नोटिस खुलेगा जिसमें आपको पूरी जानकारी गाइडलाइन के रिगार्डिंग बताई गई, जैसे फोटोग्राफ की जो पिक्सल होगी आपको बताया गया, इसका जो भी साइज होगा 20 से 50 के बी में होगा। आपकी जो भी लेफ्ट थंब होगा इसका जो साइज है 10 से 20 के बी होगा, जो कि ये सिग्नेचर का है, और 20 से 50 के भी आपका लेफ्ट थंब का यहाँ पर साइज दिया गया है। जिससे आप यहाँ से देखेंगे जो भी आपकी फोटोग्राफ होगी उस फोटोग्राफ को यहाँ से सेलेक्ट करेंगे और इस बॉक्स पर टिक करेंगे। आपकी जो सिग्नेचर होगी उसे यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है, इस बॉक्स पर टिक करना है। एक ऑप्शन नेक्स्ट का मिलता है जिस पर क्लिक करना है। अब आपके सामने कुछ बेसिक जानकारी पूछी जाएगी। सबसे पहले आपको कैटेगरी बतानी है, आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उससे आप यहाँ से चयन करेंगे, ओके वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे।
अगर आप 40% या उससे अधिक दिव्यांगता आपके अंदर है तो आप यहाँ पर यस करें। यस करेंगे तो ये जानकारी आपको फिल करनी है, किस टाइप की दिव्यांगता है वो आप बताएंगे, नहीं है तो नो करेंगे, ये डिटेल आपको फिल करने की ज़रूरत नहीं है। बाकी आपका जो ऑप्शन है ये ऑटोमेटिक जो है हाईलाइट नहीं रहेगा और सेलेक्ट नहीं करना है। यहाँ पर एक ऑप्शन आपके दिव्यांगता के रिगार्डिंग है, है तो यस नो में आप इसकी जानकारी देंगे। नीचे आएंगे, आपसे बोला गया है अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो यस करें, अन्यथा नो वाले विकल्प पर क्लिक करें। अगर आप डिसेबल एक्स सर्विसमैन हैं तो उसकी जानकारी देंगे, अन्यथा नो वाले विकल्प पर क्लिक करना है। नीचे आपको आना है तो जो ऑप्शन आप पे लागू होता है, अगर आप पे नहीं होता है तो सिंपली उसे आप नो वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर विडो डिवोर्सी वोमेन के बारे में पूछा गया है, इस प्रकार के अगर आप है तो बताएं, अन्यथा नो वाले विकल्प पर क्लिक करें। करेंट में अभी जो है आरबीआई में अगर आप स्टाफ है तो यस करें, अन्यथा नो वाले विकल्प पर क्लिक करें। अगर आप आरबीआई में एक्स एम्प्लॉय रह चुके हैं तो उसकी भी जानकारी आप यहाँ से बता सकते हैं। नेशनलिटी आपको बतानी है, इंडियन आपको चयन करना है। अब यहाँ पर स्टेट ड्यूटी आपसे पूछी जा रही है, जहाँ के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आप जहाँ के लिए भी अप्लाई करना चाहते हैं, जहाँ से भी आप यहाँ से उसे चयन करेंगे। साथ ही साथ इसकी जो प्रीलिमिनरी जो एग्जाम होगी उसके लिए जो सेंटर होंगे उसकी जानकारी आपको यहाँ पर चयन करना है। और उस स्टेट में जहाँ जहाँ आपके सेंटर होगी आपको देखने को मिलता है, आप जहाँ भी चुनना चाहते हैं उसे आप चयन करेंगे। साथ ही साथ आपकी जो मेंस एग्जाम होगी उसके लिए भी आपको सेंटर यहाँ से चयन करना है और यहाँ से जो भी आपको सेंटर मिलेगा उसे आप चयन करेंगे। अब यहाँ पर बताया गया है कि जो आपने ये जो आप जहाँ के भी लिए आप, आप, आप अप्लाई करते हैं वहाँ का जो भी लोकल लैंग्वेज होता है वो आप रीड कर लेते हैं, लिख लेते हैं, पढ़ लेते हैं, उससे समझ लेते हैं, तो उससे स्थिति में आपको यहाँ पर एस करना है। साथ ही साथ लैंग्वेज आपको बताई गई कि वहाँ के लिए लैंग्वेज हिंदी रहेगी तो आपको हिंदी यहाँ पर बताई गई, इससे आप चयन करेंगे। और आपको यहाँ पर पर्सनल इन्फॉर्मेशन देनी है, जिसमें सबसे पहले आपकी डेट ऑफ बर्थ का, आपकी डेट, मंथ और जो भी आपकी ईयर होगी उससे आप चयन करेंगे। नीचे आना है, आपका एज बता देगा, जेंडर आपको बताना है, मेल है या फीमेल है। साथ ही साथ अगर आप जुड़वा भाई बहन है तो एस नो में बता सकते हैं, है एस करेंगे तो उसकी जानकारी देनी है। आपकी शादी हो चुकी है तो मैरिड करें, अन्यथा अनमैरिड वाले विकल्प पर क्लिक करें। फादर का जो नाम होगा फिल करें, माता जी का जो नाम होगा फिल करें। कोई विवाहित महिला है अपने हस्बैंड का नाम देना चाहे तो यहाँ पर आप दे सकते हैं। आपकी जो भी करस्पॉन्डेंस एड्रेस होगी आप यहाँ पर फिल करें, जिस अनुसार आप पे लागू होता है। एड्रेस वन में आप विलेज लिख सकते हैं, एड्रेस टू में पोस्ट ऑफिस लिख सकते हैं, एड्रेस थ्री में पुलिस स्टेशन लिख सकते हैं। आपकी डिस्ट्रिक्ट जो होगी बतानी है और कौन से राज्य है आपका उसकी जानकारी आपको देनी है। पिन कोड को बताना है, अगर आपका करस्पॉन्डेंस परमानेंट सेम है तो इस चेक बॉक्स पे क्लिक करेंगे, ऑटोमेटिक आपका एड्रेस फिल हो जाएगा। यहाँ पर आपको जीएसटी इनवॉइसिंग के लिए आपको कोई भी एक ऑप्शन चुन लेना है, जो भी आप चुनना चाहे चुनेंगे और आपके कैटेगरी के अनुसार आप पर जितना भी फी लागू होता है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। सिंपली सारी डिटेल डालने के बाद एक बार वैलिडेट your detail वाले विकल्प पर क्लिक करें, जिससे पता चलेगा कहीं भी कोई जानकारी छूट तो नहीं रही है। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट वाले विकल्प पर क्लिक करना है।
अब यहाँ पर क्वालिफिकेशन डिटेल फिल करनी है। बताया गया है क्वालिफिकेशन एक नौ दो हज़ार तेईस तक आपका कंप्लीट हो जाना चाहिए। यहाँ पर सबसे पहले आपको डिग्री बतानी है, कौन सा डिग्री आपने ग्रेजुएशन में चुना था, उसका पासिंग डेट कौन सा था, उसकी जानकारी आप यहाँ से चयन करेंगे और यहाँ पर देखेंगे आपकी जो भी परसेंटेज रही होगी उसकी जानकारी देंगे। नेम ऑफ यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट का जो नाम है आप यहाँ पर बताएंगे। साथ ही साथ आपके जो क्लास है वो किस प्रकार है, फर्स्ट सेकंड थर्ड, उसकी जानकारी आप यहाँ से चयन करेंगे। इसके अलावा अगर आपके पास क्वालिफिकेशन है जैसे पीजी का हो या कोई प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन है, वो सब जानकारी ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपसे बोला गया है कि अगर आपके पास कंप्यूटर की नॉलेज है जैसे वर्ड प्रोसेसिंग का, तो आपको सिंपली यस करना है। आपको बताना है कि जो कंप्यूटर की नॉलेज है आपको किस प्रकार है उसकी जानकारी आप लिखेंगे। जैसे बहुत सारे बच्चे जो है, बहुत सारे कैंडिडेट जो है कंप्यूटर में कोई कोर्स किए होते हैं तो उसकी जानकारी आप यहाँ पर दे सकते हैं। यहाँ पर वर्क एक्सपीरियंस के बारे में बोली गई है, अगर आपके पास है तो जानकारी को फिल कर सकते हैं, अन्यथा यहाँ पर नो वाले विकल्प पर क्लिक कर दीजिएगा। नीचे आना है, लैंग्वेज आपको बतानी है कि कौन-कौन से लैंग्वेज आप जानते हैं। जैसे अगर मान लीजिए आप हिंदी जानते हैं तो हिंदी पढ़ना जानते हैं, लिखना जानते हैं और बोलना जानते हैं तो तीनों पर टिक करें। इसी अनुसार इंग्लिश अगर आप जानते हैं तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं, इंग्लिश पढ़ना जानते हैं, लिखना जानते हैं और बोलना नहीं जानते तो इसको अनटिक करेंगे। इस प्रकार डिटेल को डालने के बाद वैलिडेट your detail पे क्लिक करेंगे, फिर सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपने जो जानकारी फिल किया होगा उसका एक बार प्रीव्यू सेक्शन आता है, पूरी जानकारी एक बार देखेंगे। यहाँ पर I agree करना है, एक ऑप्शन कंफर्म रजिस्ट्रेशन का मिलता है जिस पर क्लिक करना है, ओके वाले विकल्प पर क्लिक करना है और कंटिन्यू वाले विकल्प पर क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपलोड करनी होगी, जिसमें सबसे पहले आपको लेफ्ट थंब जो है उससे आपको अपलोड करना है, जिसके लिए आपको गाइडलाइन दिए गए हैं जिसको आप देख सकते हैं, जो 20 से 50 के बीच में होगा। यहाँ से उससे चयन करेंगे और यहाँ पर हैंड राइटिंग जो होता है डिक्लेरेशन वो आपको देने होंगे, मतलब अपने लिखावट में आपको लिखने होंगे। लिखना क्या है, जब आप गाइडलाइन वाले पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर क्लियर बताया गया कि यही आपको लिखना है, जैसे आई और यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना है, ये पूरा जो मैटर है यहाँ तक आपको लिखना है और इसे सफ़ेद पेज पर लिखकर इसे आप स्कैन कर कर आप इसे अपलोड करेंगे। उसके बाद कैप्चा कोड को फिल करना है, सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब आपके सामने पेमेंट गेटवे खुलेगा, जिसके लिए पेमेंट आपको बताया गया कितना आपको पे करना है और इस कैप्चा कोड को फिल करना है और सबमिट वाले विकल्प पर क्लिक करना है। इस प्रकार आपको पेमेंट गेटवे पे रिडायरेक्ट करेगा। थोड़ा सा आपको वेट करना है। पेमेंट आप जिस भी माध्यम से करना चाहते हैं, इतने सारा ऑप्शन है, उसे आप चयन करेंगे। कार्ड की जानकारी देंगे, उसका मंथ, ईयर और सीवीवी नंबर डालेंगे, कार्ड किनके नाम से उनका नाम डालेंगे और मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे। इस प्रकार आपका पेमेंट प्रक्रिया पूरा होता है। पेमेंट पूरा होने के बाद पुनः आप अपना registration number, password, captcha code को फिल कर कर सबमिट करेंगे और इसका प्रिंट यहाँ से ले सकते हैं। तो ये थी इसकी पूरी जानकारी आरबीआई में जो असिस्टेंट के लिए बहाली निकाली गई है इसका फॉर्म फिल करने का। मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो इसे लाइक करें और कोई डाउट है तो कमेंट करें। धन्यवाद।